नमस्कार मैं हुल संजीव कुमार और आप देख रहे हैं वेव समचार पुड़े जार्खन में पंचाय चुनाओ की सरगर्मी जैसे समाप्थ हुई नगर निगयम नगर परशद और नगर पंचाय चुनाओ को लेकर निरवाचान अयोग एक्टिव हो चुके हैं आपको बता हैं कि जार्खन में कई ऐसे पारशद हैं जिनका काड़ेकाद 2020 में समाप्थ हो चुके हैं और कई ऐसे पारशद हैं जिनका 2023 में समाप्थ होगा इसके अलावा कई ऐसे नगर परशद हैं नगर पंचाय च्छेत्र हैं जहां पर प्रत्वार चुनाओ होना है तो निरवाचा प्छेलाय सकता है कि बशाद के बाद कभीikal वी अदर्साद के लेकर ये संखनाद हो सकता है तो अभी हम लोग और वाड नमर नौ में आए हुए हैं और यहां के जो पारस גण। शाहूजी वरून कुमार सहुजी है। तो इन से जानते हैं कि जनता ने जब इनको पांच वर्सों के लिए मौका दिया तो इन पांच वर्सों में इनके द्वारा क्या कुछ डिवलप्मेंट यानि विकास से काम हुआ कितने लोगों को प्रधान मंत्रियवा सोजना सोचाले राशन कार्पेंशन सरक नली गली सहित कोरोना काल में कैसे लोगों को मदद किया और आगे कि क्या रहनेते हैं तमाब बिंदों पर बाद चित होगी इसके अलावा कुछ पोईट का सवाल जा भी किया जाएगा पहले तो हैं कि आप आके इतने बड़े कारिक्रम को हमारे घर पर हमारे धर्ति पर रखें कि जनता ने जब आपको पांच बर्सों के लिए मौका दिया तो अब तक चार सार चार साल का वक्त गुजर चुका है क्या कुछ डिवलप्मेंट और विकाव से काम हुआ मैं दो टर्म वर्ड परसत बना हूँ 2008 में आया था फिर बीच में छोड़ दिया इसके बाद फिर इस बार आया हूँ और हमारा सराइकरा बहुत छोटा सा एक कस्वा है पहले मूंसिपल्टी नामित हुआ था अभी जन संख्या के आधार पर इसको नगर पंचायत कर दिया गया है और यहां पर जितने भी हमारे चेर्मन आये हैं जितने भी जुकुट बहुत अच्छे काम किये हैं और मैं जहां तक अनुभव करता हूँ यहां के हमारे कार्जाले में जितने भी कर्मचारी जितने भी अधीकारी आये हैं पूरे अपने स्रद्धा भाव से और पू लोग मने आदेश आती है उसमें कुछ-कुछ हमारे जनताओं का दिकते आती है वही हम लोग से थोड़ा दिकते जो है उसको अगर स्वमधान हो जाता यह कि जनता ने जब पांच वर्शों के मौका दिया तो अब तक आपने कितनी लोगों को प्रधान मंत्रियावास सोजना स 95% तक हमारा वर्ड में हम लोग कर लिये हैं 95% तक हो चुका है और अभी कार्ज चल रहा है और हम जहां तक करवा हैं हम भी अपने स्तर से कुछ गिनेचुने लोगों का ही घर बच गया है नहीं तो लगवग लगवग पूर्ण हो गया है पुरा हो गया है अगर जिनके पास डोक्मेंट बेकरा सही है तो लगवग उनका काम पूरा हो गया पेंशन और रासन का रस्वा चाले पेंशन का बात है कि बस एक महिना से ही एक महिना के पीछे का बात बता रहा हूं यह हमारे जो सरकार अभी वर्तमान जो है यह युद्ज स्तर पर बहुत सारी पेंशन पूटे उसका योजना है बहुत अच्छी तरह से और कुछ तो लाभानी हाली में ही उनलों को एक-दो महिना हुआ पैसा भी आया हुआ है पेंशन की योजना बहुत अच्छी तरह चल रही है सोचालाई अभी तो वर्तमान में नहीं बना है करीब दो साल पहले जो पिछले कारद में बना हुआ है जिसका जिसका सोचालाई नहीं था दो साल भी नहीं बना है पर पिछले दो साल से पिछले का बात है तो घर-घर में जिसका जिसका नहीं था जो प्रधान मंत्रे आवा से बारा तक और फिर उसके बाद फिर बीच में नहीं रहे फिर दूसरी बार आप रहे तो इन दोनों टर्म को देख अगर देखा जाए तो सबसे महत्पून और इतिहासी काम कौन सा हुआ है जो आपका नाम लोग युगो युगो तक याद करें को इसा काम देखे 2008 में जो हम सब्सक्राइब को नियम बना है उसमें पारसदों की अपना जो शक्ति है उसको कम कर दिया है तो सब कुछ अफिशर्ट के बदूलत जो हो रहा है हम लोग सिर्फ खाली वोड में बैठते हैं और अपने अप सब काम हो जा रहा है जैसे कि कोई हम लोग काम निकालते हैं डिवलमेंट काम निकालते हैं तो उसको बस केबल हम लोग काम निकालना ही है बाकी सो अगर ठीक दर कैसा बना रहा नहीं बना रहा है वह हम लोग सो उतना यह नहीं हो रहा है अब देखरे करते हैं बाकी हम लोग का बात कभी उतना कोई कि अपना स्तर से सब कुछ हो जा रहे तो हम लोग को कमी जो कमी उनको हम लोग देखते हैं बोलने के बाद भी सुधर नहीं रहा है यह एक टो कमी हो जा रहा है तो इस वाड की सबसे बड़ी समस्या क्या है अभी वर्तमान में समझसा है तो वाड में हमेसा लगी रहती है जैसे कि मेरा वाड में बहुत सारा काम हुआ है वस्टेंड जो 2008 से पारित हुआ था हमारे जो कार्जपालक पधादीकारी राजीव रंजन जी थे करोना के प्रियो में भी हमेसा तत्पर्थ है कहां पर कैसे काम होगा वो फिल्ड में घुमते थे और इसके बाद उनका तो कार्जकाल भी खतम हो गया हो साइद रिटर्डमेंट भी हो गया है इनके बाद जो यह आ हैं अभी इनकी जो सफाई सबसे उत्तम काम है सफाई इनके माध्धन से जि तो तीन महिना है और इसके लिए हम लोग बहुत लाभनिमित होंगे अगर जानता आपको तिसरी वर मौका देगा इस वाड के डिवलप्मेंट के लिए विकास के लिए तो इस वाड को मौडरन इतिहासी कदर्स मनाने के साथ समार्ट वाड के रूप में कैसे डिवलप्म करेंगे क्या करूण में होगा हम बैंक और नदी किनारे वसे हुए हैं हमारा वाड और यहां पर कुदर्साइब मंदीर दोनों बहुत पुराने मंदीर हैं और हम चाहते हैं कि जैसे कि हम ल अच्छा दासनिक स्थान हो सकता है हो सकता है तो इसका इसलिए हम लोग बोर्ड में भी विचार रखे थे और उमीद करते हैं कि भविश्च में अगर यह कारिन्यों हो जाए तो बहुत अच्छी बात होगी इस बार परसदों के 20 से ही उपादक्ष का पत्ष्यनित किया जा जनता है जनता के ऊपर अगर मेरा काम में संतुष जनक है तो हम जरूर लोटके आएंगे और रहा बात हमारे अगर परसदों में अच्छे परसद आएंगे कर्मट अगर मुझे महसूस करेंगे तो तो चुनने का बात है उनी के हाथ पर है और अगर उन लोग चुनेंगे त जो हम अपना भाइस चर्मेन में योगदान करने के लिए अपना पूरा जूर लगा देंगे. कि आपने करो न काल में कैसे लोग को मदद किया? करोना काल में साफ सफाई का तो हम हमारी जो अधिकारी थे राजी बरंजन जी है उनके साथ घुम घुम के करते थे साफ सफाई होना चाहिए और लोगों जो बाहर से आते थे उनको कैसे बेवस्ति होना चाहिए जैसे हम लोग का यहां पर रेन बसे रहा मेरा वाड में भी बन और यहां के लोगों को सुरचित देना और वैक्सिन मोहया कराना इस सारी काम हम लोग एड़ी चोटी जूर लगा के करते थे कोरोना काल में तो आपने लोगों को बहुत ही बेहतर रूप से मदद किया और कोरोना का परकोपर भी समाफ्त नहीं हुआ है लेकिन रासरका ने फोल्डिंग टेक्स बढ़ा दिया कैसा ही है देखे हमारा ये नगर पंचायत ग्राम की तरह ही है मैं बोलता हूँ कि इस एरिया में रोजगार का साधन कुछ नहीं है पहले यहां पर बालू का वेवस्ता था पत्थर तोड़ के आदमी चलता था यहां फैक्टरी दूर में है पचास-साट किलोमेटर दूर में है तो यहां रोजगार के अभाब में यहां पर टेक्स का बात को पुना विचार रखना चाहिए यह यहां के व्यक्ति को भरपाई करने का सच्छम नहीं है जी शिवत आये कि आप लोग का जो कारेकल है दोजार तेस में सौप्त होगा लेकिन दिरवाचा नहीं की सोच विचार कर रही है कि नौमबरे दिसंबर में चुनाव कर रहा है यह मतलब चुनाव के लिए तयार हैं यह समय पर चुनाव होने से अच्छा है अगर सरकार की मजबूती स्थीती है अगर वो कम समय में कम खर्जा में अगर हमारा इलेक्शन करवा दे तो भी कोई खराबी नहीं है कोई खराबी नहीं है करा सकते हैं सबिस्क bun कि आप इक जंता करदती हैं और जंता की पहलते हैं मिलता है तो लोग picture मिल्ता है एक मांधण के रूप में वी अवाज खंदा इसके लिए एक एक साल देर्फ साल हम लोग को करना पडता है और एक पारसंद का है कि ये आपका बस्ती में हर पाबलिक का घर के साथ हर परिवार के साथ जुड़ा रहते हैं तो कहीं साधी हुआ को किसी का दिकते हुआ, कोई बुखार हुआ कोई बच्चा पढ़ रहा है तो उसमें हम लोग को थोड़ा बहुत help भी करना पड़ता है इस कर्म में ही पूरा जूटे रहेंगे हम लोग का भी अपना परिवार है हम लोग का वालवच्चा है अगर सरकार उस तरह का बेवस्ता करता है तो हम उन लोग को बहुत सारी धन्यवाद देंगे और हम लोग का भी भविश्च में इस दिकते नहीं आएगी यह होना चाहिए सिवत यह कि हेमन सरकार ने 1932 खत्यान को लेकर केमिनेट में इसे पारिद कर दिया है क्या यह इसा है यही है या इस पर विचार करना चाहिए देखे वो सरकार कुछ सोच के ही काम किये हैं उनका 32 का खत्यान उनके केवल खत्यान के आधार पर यह नहीं बनाए है वो तो बोल रहें कि यहां के आदिवासी के या मूलवासी के या कोई जाती के व्यक्ति के पास खत्यान हो या नहीं हो उनकी मूल रूप से पहचान करके उनको हग दिलाना है अगर वो केबल खत्यान दे के ही यह निती अपनाते तो यह गलत हो सकता है यहां के लोगों को benefit मिलना चाहिए इतने दिनों से जो जेल रहें उनको तो व्यवस्ता होना चाहिए तो इसलिए ओजेगो एगो नीती बना है कि ग्राम समीती के आधार पर उनकी बेस भूसा उनकी रहन सहन खांतन देखके उसी माध्यम से अगर उन लोग को चैनित किया जाए तो यह भी तो 32 का खत्यान के आ पर जो जेश्चि लगा दिया गया है क्या यह भी सही है इसे तो जरूर विचार होना चाहिए क्योंकि जीस्ती एक बार लगता है інसे लिए हमारे đầu तर्फगाई होते हैं और उनसे लूटा जाता है इसके बारे में फिक्त से विचार होना चाहिए तो आपने सुना कि जिस तरह से सराय नगर पंचायत के वाड़ पार